जाइन दोस्तों स्वागा था आपको सिक्षा कमटी संग क्लासेस में दोस्तों आज किस वीडियो में RPF कांश्चल भरती ग्रूप D की बात करेंगे हम आपको बता दें कि RPF कांश्चल ग्रूप D का फाइनल डियल गोसित हो चुका है उसके लिए हम पहले वीडियो बना दिये हैं तो हम वीडियो के नीचे आपको लिंक दे देंगे तो आप वहां से देख लीजेगा लेकिन आपको हम बता दें कि इस वीडियो के माध्यम से हम फाइनल कटाप के बात करेंगे कि आखिर आरपी अप कांश्चल गूर्प D का फाइनल कटाप कितना गया है तो हम आपको दो तरह का कटाप बताएंगे एक कटाप हम आपको फिचकल के लिए बताएंगे कि कितने नंबर से आपका नाम फिचकल के लिए आया था और दूसरा कटाप आपको हम बताएंगे कि आपका मेजकल के लिए या तो आप कह सकते हैं कि फाइनल सेलेक्शन कितने नमबर से हुआ है दोनों कटाप बताएंगे और ये भी बता देंगे कि दोनों कटाप में कितने नमबर का अंतर हुआ है मेल फी मेल और काश्ट वाई जर्नल ओबी सी एश्टी एश्टी सी सभी का हम आपको पूरी जानकारी डिटेल से देंगे और एक जानकारी हम आपको बता दें कि ग्रूप डी एक ऐसा जोन था जो बहुत जादा रेड जोन था सबसे हाई कटाप पहले भी गया था और अब आपको बता दें कि मेटकल के लिए जो लिश्ट आई है और उसके बाद जो कटाप जारी हुआ है उसमें भी बहुत ज़्यादा कटाप गया है आप देख सकते हैं यहाँ OBC का 120 कटाप पूरा चला गया है लेकिन यह नर्मलाजेशन के बाद गया है तो आप यह सकते हैं कि RPF में टोटल 120 कोश्चन थे तो आपका कटाप भी OBC में आप देख लीजिए 120 और जर्नल का आपका 117.183 कटाप गया है तो बने रही है इस वीडियो में पूरी जानकारी हम आपको डिटेल से देंगे और आफीसियल देंगे लेकिन दोस्तों अगर आपने भी तक मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सस्क्राइब कर लें और बगर में बेल आइकन की बटन को दबा लें जिससे आपको समय समय पर RPF कास्टिवल से संबंदी पूरी जानकारी मिलती रहे अब चलिए आपको हम आफीसियल कटाप बताते हैं कि आपको देखना कैसे है उसके लिए दोस्तों आपको RPF कास्टिवल की आफीसियल साइट में जाना है आप यहाँ देख सकते हैं यह RPF कास्टिवल की आफीसियल साइट है उसमें आप नीचे की तरफ आएंगे तो आपको दो कटाप मिलेंगे आप यहां अच्छे से देख लीजिए एक कटाप आप यहां देख लीजिए फाइनल कटाप है आपका एक जो आजी ग्रूप D का जारी हुआ है और एक कटाप आपका यहां मिल जाएगा जो PT PMT के लिए था यहां कह सकते हैं आप यह फिचकल वाला कटाप है और यह आपका फाइनल कटाप है अगर आपको देखना है तो दोनों को क्लिक करके देख सकते हैं यह आपका फिचकल वाला कटाप है आप यहां के देख लीजिए group D का male female का दोनों का दिया गया है कि कितने नमबर से नाम आया था काश्ट बाइच फिचकल के लिए लेकिन उसको आप पीछे करके आप फिर से आएंगे तो आपको final कटाब देखना है तो आप इसमें आएंगे तो यहां मिल जाएगा कि group D का final कटाब कितना गया है male female का magical के लिए तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको यही बताने वाले थे कि final कटाब कितना गया है और कितने नमबर का अंतर रहा है लेकिन दोस्तों हम यह बता दी कि जिन अभ्यारतियों का नाम magical के लिए आ गया है वो अभ्यारति magical में क्या क्या होता है और magical में एक attestation farm आपको लेके जाना है तो attestation farm है क्या और इसको step by step भरना कैसे है हम पहले ही वीडियो बना दिये हैं जैसे ही वीडियो समाथ होगा तो आपकी screen के उपर वीडियो आ जाएगा तो आप click करके देख लीजेगा कि step by step participation farm पैसे भरना है जिससे आपको कोई परिसानी ना हो अब बात कर लेते हैं final cutout इधर female का दिया है इधर male का दिया है तो पहले male की बात कर लेते हैं उसके बाद female की भी बात कर लेते हैं तो सबसे पहले आपको यहां से देखना है तो यहां से आप देखेंगे तो सबसे पहले यहां किसका दिया है यहां सबसे पहले दिया गया है male का तो अगर male में बात करें तो सबसे पहले OBC की ही बात कर लेते हैं तो OBC का जो हम आपको बता दे फिचकल के लिए कटाप गया था वो आपका गया था 12系-117 और जो final selection हुआ है तो जिनका 120 आया है नारमलाजेशन के बाद उन ही का selection हो पाया है तो हम आपको रुजा दें कि 12 अच 10 ग्यॉचन के बाद की ही कटाप है डेक सकते ही कितना rate जोन था कि 120 20 question आया था और 120 पहुँच गया है अब अगर बात करें कि अंतर कितने का रहा तो दोनों कटाप के बीच में हम आपको बता दें कि 28 नंबर का लगभग अंतर रहा है 28 नंबर मतलब बार ने दिसमलो एक साथ से फिचकल के लिए नाम आया था और जो 120 पाया है तो फाइनल सेलेक गया था उसका फिचकल के लिए नाम आ गया था और 86 दिसमलो एक पाच से सेलेक्शन हुआ है तो आप ये देख सकते हैं कि लगभग तीन नंबर का अंतर एसी में भी रहा है तो एसी में ज़्यादा अंतर नहीं था अब अगर बात करें यहाँ पे एस्टी की तो एस्टी की बात करें तो 80 नंबर आपका गया था किसके लिए फिचकल के लिए और 82 दिसमलो पाच तीन में आपका फाइनल सेलेक्शन हुआ है तो आप ये कह सकते हैं कि एक दिसमलो पाच यानि देड़ नंबर ही इस्ट्रा बढ़ा है तो एसी एस्टी में इ क्योंकि जर्नल की अगर बात करें तो जर्नल में आपको बता दूँ कि 12 दिसमलो आठ साथ गया था आपका फिचकल के लिए कटाप और फाइनल सेलेक्शन 117 दिसमलो आठ तीन में हुआ है तो देख सकते हैं लगवख 24 नंबर की बढ़ोतरी हुई है तो देख सकते हैं जर् के लिए आगया था क्योंकि इनका फिचकल नहीं होता है लेकिन जो फाइनल सेलेक्शन हुआ है आपको बता दें तो 12 दिसमलो चार एक से हुआ है और 26 नंबर इनके भी कटाप में बढ़ोतरी हुई है तो देख सकते हैं कितना रिट जोन हैं होस उड़ा देने बाला है कि आ आपको विश्वास उसी में करना है जो आपको दिखा रहा है तो आपका कटाप इतना ही गया है बाकी हम आपको बता दें कोई ना तो धानली हुई है ना तो धोकेवाजी हुई है अब बात कर लेते हैं गुरूप डी में फीमेल का अगर बात करें फीमेल का तो फीमेल के ल बढ़ोत्री OBC में फीमेल में भी हुई है अब बात कर लेते हैं SC की तो SC की बात करें तो इंक्चामन दसम्लो एक साथ से फिचकल के लिए नाम आया था और फाइनल सेलेक्शन आपका अंठामन दसम्लो जीरो तीन से हुआ है तो आप यहां भी देख सकते हैं कि साथ नमर की ब हुआ है तो आप देख सकते हैं कि लगभग 17 नमबर की बढ़ोत्री एश्टी में भी हुई है और आपको हम बता दें कि अगर फीमेल की बात करें तो सबसे हाई कटाप जो बढ़ोती हुआ है फिचकल के पहले और फिचकल के बाद में तो वह एश्टी में हुआ है उसके ब पांच में हुआ है तो आप देख सकते हैं कि लगभग 10 नमबर के आसपास 10 नमबर से थोड़ा ज़्यादा जर्नल के भी कटाप में बढ़ोत्री हुई है तो आप देख सकते हैं कि हमने कास्ट बाइज आपको मेल फीमेल दोनों और एक सर्विसमेन का कटाप बताया है और जो अधर ग्रूप के हों तो सभी ने देखी लिया होगा या तो जो ना देखे हों तो आप जिस ग्रूप से होंगे तो यहां आके आप क्लिक करके देख सकते हैं तो दोस्तों ग्रूप D के बारे में ही आपको हमें जानकारी देनी थी कि जो कटाप है तो बिलकुल होस उड का कटाप जाएगा ये तो कंफर्म था कि यहां OBC का कटाप जनल से ज़्यादा जाएगा लेकिन दोस्तों हम आपको बता दें कि उससे भी बहुत ज़्यादा कटाप हाई गया है तो इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों यही जानकारी देनी थी ग्रूप D के फाइनल कटाप क के बारे में तो हमने पूरी जानकारी डीटेल से दी है आप अपने दोस्तों में इस वीडियो को सेयर कर दें जिससे उनको भी जानकारी मिल जाए दोस्तों बहुत जल्द अगले वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए थैंक्यू धन्यवाद